मावीर स्वामी की जो पतनी थी वो भी एक इनमर दिवाई साब पहले की जो राजकुमारी उभा करती थी वो मेकप उकप थोड़ी किया करती थी नमस्कार दोस्तो ब्रेक के बाद एक पर फिर से आप सभी का हमारे यूटूब चैनल धैररी स्टेडी पॉइंट पे स्वागत है आज अपन फ्रेंड्स जैन द्रम के बारे में डिसकर्स करने वाले हैं भी ये पार्ट फर्स्ट का टोपिक है और जो बोध द्रम ता आपका वो बोध द्रम मैं पहले ही पढ़ा चुका हूँ यानि एक या दो महीने पहले ही मैंने बोध द्रम को बड़िया डिटेल से पढ़ा रखा है यदि आप बोध द्रम से संबंदित भी जानना चाते हो क्योंकि वो भी very important question बन जाता है बड़े क्यूसनों में आ जाता है आता ही है ठीक है तो उसको यदि आप देखना चाते हो तो या तो आप है ना जो मेरी channel पर जाकर या आपको logo दिख रहा होगा धहरे का उस पर यदि आप के लिए करोगे तो वीडियो का section कुलेगा वहाँ पर आप जाकर नीचे करोगे ना तो वहाँ पर आपको बोध द्रम मिल जाएगा या मैं उसका link description box में डाल दूँगा उसको भी देखना नहीं बुले जैंद्रम की बात करते हैं काफी details अपन discuss करेंगे दो तीन वीडि करना होगा इससे क्या होगा कि दोनों धरम आपके complete अच्छी तरीके से समझ में आ जाएंगी दूसरी बात जैंद्रम और बोध द्रम में time period जो है इनकी जो उत्पत्ती हुई थी इनका विकास हुआ इनका काल करम क्या रहा इन दोनों के बीच में आपको अंतर नहीं दिखा देगा अब एक बहुत बड़ा क्यूसर उड़ता है फ्रेंड्स की जैन द्रम और बोध द्रम आकिरकार में क्यों आई इसका परमुक आंसर यह हो जाएगा फ्रेंड्स क्योंकि जो वेदिक धरम था जो हमारी संस्कृति थी उसमें उस time काफी सारी बुराईया आ गई जैसे बहुत सारे आडम बरा आ गए अंद्विश्वास फैल गया और जो आर्रे थे उन्होंने काफी सारी बुराईया आ गई थी जैसे आप देखोगे कि पहले जो आर्रे थे वो एक ब्रामन यग्य कर लेता था लेकिन इस time क्या हुआ कि सो सो दिन तक यग्य चलता था सो सो ब्रामन होंगे उसमें तो इस परकार उसको कमाई का साध्यन बना लिया अंद्विश्वास काफी फैल गया सुद्रों को वैदिक द्रम में इस्तान नहीं दिया गया जो नीच जाती के बोले जाते हैं उनको उसमें इस्तान नहीं दिया गया इसलिए काफी लोग है ना जो वेदिक स्रम से अलग हो गए और उसके बाद में ये दोनों द्रम आते हैं और इन दोनों द्रम में सभी को जो सुद्र हैं जो नीची जात के जो काष्ट के जो लोग हैं उनको भी इस द्रम में आने की अजाज़त दी गई तो इस द्रम का और वैदिक वो जो बोद्रम था उसका विकास एक बड़िया तरीके से हुआ तो स्टार्ट करते हैं इसकी जो फ्रष्ट भूमी है जो मैंने बाते हैं मैंने बता दी अब अपन इसमें आगे चलते हैं कि जैंद्रम ठीक है एक एक चीज में किलियर करता चलूँगा जैंद्रम का समय समय पर विकास करने वाले महात्माओं को तीर्थंकर कहा जाता है क्या कहा जाता है तीर्थंकर कहा जाता है क्योंकि कभी कभी है ना जो अपन को कंपिटिशन की जो एक्जाम में दोगे उसमें का अफिवार आ जाता है कि तीर थंकर किस से संबंदित है कभी-कभी ऐसे पूछ लेता है जुद्ध जैंद्रम से संबंदित है अब तीर थंकर आप देखोगे कि जैंद्रम में कुल कितने तीर थंकर हुए चोईश तीर थंकर हुए यानि अब तक जैंद्रम में कुल चोईश त माहत्मा इसका मतलब क्या है, जो विध्वान हुए है, उनके दुआरा इस दर्म का समय समय पर विकास किया गया, और इन माहत्मा만 की संक्या कितनी हो गाई होगी, चोईस है, जैसे मान लीजे मैंने कोई दर्म चला एक उदारण के माध्यम से समझना आप है कि जैसे मान लीजे मैंने कोई दर्म चला दिया मैं जितने दिन जीऊंगा उतने दिन उस दर्म को चला लूँगा नेतर तो कर लूँगा लेकिन जिस दिन मेरी मरत्य हो गए न उसके बाद में जो मेरे सिश्चे होंगे वो उस दर्म को चलाएंगे फिर उनके भी शिश्चे होंगे वो चलाएंगे आपने कभी मंदिरों में सुनाओगा ग्रामीड चेतर में कि कोई मंदिर का जो संस्तापक होता है जो गुरू होता हो मर जाता है तो लोग ऐसे बोलते कि अर गद्धी पर कोन बेठा तो उनके शिश्चे ही बैठते हैं उसी प पर्थम तिर्थंकरों में पर्थम तिर्थंकर कोन थे 23 तिर्थंकर कोन थे 24 तिर्थंकर कोन थे इनके जो बीच के जो लोग रहे जो मात्मा रहे उनका नाम क्यों नहीं दे रखा है आपर सारी डिसकर्श करने वाले हैं वीडियो के अंतर तक आप बने रहें जहां पर तीर्थंकर रिष्व डेव है पर्थम तीर आपले अ कि सा देख में चैनिका बिलकुल इंपोर्टन बात एक के कैसी क्छिसांस कुल लिखे का से लिखने में ज्याद से दिकत नहीं होना कि जैंदर्म में अब तक च शोई। 7, 8 यह जैन्द्रम के पर्थम तीर्थंकर रिष्वदेव थे जैन्द्रम के 23 यह तीर्थंकर पार्शुनात थे और 24 यह तीर्थंकर नहीं, इनको अंतिम तीर्थंकर की संक्या भी दी गई है, क्योंकि इसके बाद में कोई बड़ा तीरथनकर नहीं हुआ अन्तिम तीरथनकर थीक है अन्तिम तीरथनकर कोन माने जाते हैं महावीर स्वामी माने जाते है अब आपके mind में एक question उठ रहा होगा कि इनके बीच के कहा गई दूसरे तीसरे चोथे पांच या इन तेईस तक इसके जो बीच के जो तिर्थन करते वो कहा गई तो फ्रेंड्स विद्वानु का इन पर कॉंट्रवेर्सी है यानि विवाद है कोई मानते कोई नाम बताते अलग कोई बताते अलग तो इत्यासकारों के बीच में है न जो मतबेद है इसलिए कई किताबों में उनके नाम नहीं दे रखे कई किताबों में दे रखे हैं तो आपकी जो बुक है उसमें भी इनका नाम नहीं लिख रखा सीधा ही लिख रखा है परतमतीरतंकर 33 और 48 ठीक है आगे चलते हैं महावीर स्वामी की जीवनी बायोग्राफी क्या उनका जीवन रहा कितना उन्हें कितनी कटनाई या जहले उनके मातःपिता का नाम क्या था तो मैंने जो टोपिक बना दिये इसके अंतरगत कि जनमिस्तान यानि जो महावीर स्वामी है उनका जनम कहां हुआ आखिरकार भी तो यहाँ पर देखो वैसाली के निकट एक गाव था कुंडल गिराम वहाँ पर हुआ था कब हुआ था पांसो निन्यान में इसा पूर्वे इनका जनम पांसो निन्यान में इसा पूर को वैसाली के समीब कुंडल गिराम में हुआ था अब इस लाइन को कैसे लिखोगे कि ऐसे लिखना है मावीर स्वामी का जनम वैसाली के निकट कुंडल गिराम में पांसो निन्यान मैई सापूर को हुआ था किलियर हो गई बात आगे चलते हैं इनका वंस कुल अब आप देखते हूँ आपके भी कोई न कोई वंस होगा मेरा भी वंस है उसी परकार महावीर स्वामी का भी कुल था वंस था अधिक तर ये चत्रिय वंस के वे हैं जैसे आप देखोगे कि महत्मा बुद्ध भी एक राजा का पुत्तर ही था यानि सट्रिय था तो देखो इनका कुल क्या है वो देखते हैं ग्यात्रिक सट्रिय कुल इनके वन्स का नाम द्यान रखना ग्यात्रिक सट्रिय कुल क्योंकि इसमें भी आपको लिखना है और आपकी competition के exam में होती है उनमें भी यह परमुक बन ज सक्के कुल था उनका नाम यानि उनका वन्स का नाम क्या था सक्के ठीक है सक्के गंडराज्य में उनका जनम वह तो सक्के कुल के थे ठीक है इसलिए आप देखते हो हो कि मात्मा बुद्ध को सक्के मुनी भी का जाता है उसी परकार इनके वन्स का नाम क्या था बता दिया है इस परकार आपको comparison करते हुए इसको पढ़ना है जिससे कि दोनों चीज़ा आपकी clear हो जाएं आगे चलते हैं इनके माता पिता कौन थे जिन्होंने इनको जन्म दिया very important मन जाता है ये भी इनके जो माता थी वो त्रसला थी अब आपको ये भी पता होना चाहिए कि त्रसला कहां की राजगुमारी थी क्योंकि राजगुमारी ये जो त्रसला थी वो लिच्वी वन्स की राजगुमारी थी लिच्वी वन्स ठीक है एक लिच्वी वन्स हुआ करता था उसकी राजगुमारी थी त्रसला और यहां का राजा कुन था? यहां का राजा था, चेटक में आप काफी बार नाम भी सुनते हो, और ये जो इनका भाई था, पिता नहीं था, चेटक कुन था, तिरसला का भाई था, ठीक है? इसके बाद में इनके जो पिता थे उनका नाम था सिदार थे सिदार थे इनके पिता का नाम था यह है ना जो यह जो कुंडल गिराम आप देख रहे हो इनके जो सरदार हुआ करते थे सरदार थे और ये कुंडल गिराम जो है न छेतर जादा बड़ा छेतर नहीं था तो इनके सरदार सिद्दार्थ हुआ करते थे जो महावीर स्वामी के पिता थे यदि कंपेरिजन करोगे मात्मा बुद्ध से तो मात्मा बुद्ध की मा का नाम क्या था महा माया था जिनके साथ दिन बाद में मर्त्य हो गई थी यानि मात्मा बुद्ध जन में थे उसके साथ दिन बाद में उनके मर्त्य हो गई थी उसका लालन पालन महा परजापती ने पाला था यदि इनसे comparison करते हो मात्म बुद्ध के पिता का नाम क्या था तो आप सुनोगे सुद्धोधन सुद्धोधन ठीक है यहाँ पर सिद्धार्थ इन माविर स्वामी की पिता हो जाएंगी तो यहाँ पर ऐसे comparison करके अपनको पढ़ना है इसके बाद यहाँ पत्नी यशिय। इनकी पत्नी जो थी ना बहुत सुन्दर थी राजगुमारी intent आप देखते हो एक नम्मर हुआ करती थी राजगुमारी उसी परकार मात्म माविर स्वामी की जो पत्नी थी वो भी एक ही नम्मर थी भाई-साभ पहले की जो राजगुमारी बीवा करती तो वह मेक अब हो थोड़ी किया करती थी आप तो मेक अब करती है उस ताइम प्रकर्ति संदर्था फिर टती आपन कल्पना भी उस टाइम में उस टाइम में इनकी शादी कर दी गई थी यह सोधा से ठीक है अब मात्मबुद की पत्नि का नाम क्या था comparison करोगे तो यहाँ पर आप कंफ्यूज हो जाओगे यह सोधरा यह सोधरा मात्मबुद की पत्नि का नाम था अब यहाँ पर देखो यसोदरा यसोदा जादा अंतर नहीं है ना तो यहाँ पर तो यसोदरा बोणना है और यहाँ पर सिर्फ यसोदा तो माविर स्वामी की पत्रिकार नाम क्या था यसोदा ठीक है पुत्री इनकी कौन थी माविर स्वामी के एक पुत्री का जन्म भी तो confused नहीं होना है दोनों को यह अपन को मानना है अब एक important बात बताता हूं friends आपको कि महत्मा बुद्ध के क्या पुत्री का जनम हुआ था क्या नहीं हुआ था उनके पुत्र का जनम हुआ था जिसका नाम तर राहुल समझभारे ना और माहवीर स्वामी को पुत्री का जनम ह हुआ था तो दोनों उनके लड़का उत्पन हो रहा है इनके लड़की उत्पन हो रही है तो ज्यादे दिक्कत करने की ज़र्वत नहीं है आपको इतना और द्यान रखना है कि पिरिये दर्षना यानि इनके पत्ति कोन थे अब पुत्री हो गए तो उसकी शादी भी तो ये मावीर स्वामी की दामाद हुए और इनके पती थे आगे चलते हैं बच्पन का नाम इनके बच्पन का नाम वर्दमान था बहुश्यवानी जब इनका जनम हुआ तो काफी सारे जो पंडित पहले क्या होता था कि जब भी राजा का पुत्तर का जनम होता था ना तो कुछ विद्वानों ने ये बोला कि ये बिक्सु बनेगा जो जंगलों में रहेगा गर वार को इन त्याग देगा तो इस पर कारी बहुश्यवानी भी इसमें आजाएगी ठीक है आगे चलते हैं गर्य त्याग से लेकर ज्यान प्राप्ति तक आकिरकार में महावेर स्वाम आप लिख नहीं पाऊंगा गरहत्याग तीस वर्स की आयू में किया जब मात्माबुद तीस वर्स के थे उस टाइम इनके पिता की मर्त्यू हो जाती है और इनके पिता कों थे सिद्दार्थ अब आप सोच सकते हो कि जब किसी के पिता की मर्त्यू हो जाती है तो उस पर दुख को वो ही अन्वव कर सकता है जिसके साथ ऐसा हुआ हो अने तक कोई भी उस दुख का अन्वव नहीं कर सकता उसी परकार इनके इनको बहुत दुख हुआ और इनों ने गिरहत्या करने का मन बना लिया यानि एक आध्यात्मिकता की तरह इनका जुखा हो गया तीस भाई इनका भाई था नंदी वर्दन नंदी वर्दन ठीक है बड़ा भाई था इसकी आज्या लेकर ग्रहत्या कर दिया अब बोदर मात्मा बुद्ध से यदि आप comparison करोगे तो मात्मा बुद्ध ने तो किसी की जाज़त नहीं ली थी अपनी पत्नी और पुत्तर जिसका नाम लेकिन महावीर स्वामी ने अपने बाई नंदी वर्दन की आग्या लेकर ग्रहत्याग कर दिया क्लियर हो गई यहां तक बात अब ग्रहत्याग कर दिया ना तो सुरू का जो एक साल था और एक महीना था यहां फिर ध्यान देना एक साल एक साल और एक महीना थेक है इस परकार आप देखोगे कि एक साल में बारा महीने होते हैं और यह जो एक महीना वो जोड़ोगे तो तेरा महीने हो गए इन तेरा महिनों में ये जंगलों में गूमते रहे तपश्या की लेकिन सपलता हाथ नहीं लगी इसके बाद में इन्हों ने कठोर तपश्या की बारा साल तक इन्हों ने कठोर तपश्या की और जब यह तपश्या कर रहे थे तो इनके जो वस्तर थे वो जीण सीण होकर अपने आप ही गिर गई खुद नहीं उता रहा अपने आप ही गिर गई अब अपने आप गिरने के बाद में इनके सरीर पर आना जो जीव जो होते थे जंगलों में तो देखते हुँ यहाँ पर आपन गर्मे रहते हैं तब ही इतने मखी मचर हो जाते हैं गर्मे में कि बुरा हाल कर देते हैं अब आप सोच सकते हो कि वहाँ पर जंगलों में एक तपश्या कर रहा है और उसके सरीर पर कितना बुरा यह हैं पर काल चक्छ गाओ की लेकिन उन्हार में ग्यान की प्राप्टी हो गई अब ग्यान कहां पर प्राप्ट और यह important हो जाता है ठीक है गाउं कौन सा था जंबी ए- ग्राम जंबी ए- ग्राम एक गाउंब है और नदी यह भी important वाइसा आप नदी इनके हो जाएगी रिजुपालिका या उजुवालिया दोनों का ना यानि रिजुपालिका का दूसरा नाम क्या है उजुवालिया उस नदी के किनारे इनको ग्यान प्राप्त होता है और इनको केवल्ले ग्यान प्राप्त हुआ ठीक है इनको कौन सा ग्यान प्राप्त हुआ केवल्ले ग्यान तो आप इसको कैसे लिखोगे कि मात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति जंबिये ग्राम के निकट रिजुपाली का नदी के किनारे के वल्ले ज्ञान प्राप्त हुआ इस परकार आप लिखना सीखो इसके बाद में मौक्स प्राप्ति आपने इसको मर्त्यू भी बोल सकते हैं लेकिन मर्त्यू बोलना सही नहीं है क्यों क्योंकि एक साधरन आद्वी मर्ता है उसके लिए आप मर्त्यू सब्दियूज कर सकते हो लेकिन जो विद्वान होता है उस पिच्छेतर वर्ष की आयू में हुई थी ठीक है ज्ञान प्राप्त होने के बाद में ये जगा जगा लोगों को ज्ञान देने के लिए गए लेकिन ज़्यादा मात्मा बुद्ध के कंपेरिजन करोगे तो मात्मा बुद्ध ने दूर दूर तक ज्ञान का परचार किया लेक नगना वस्ता में जाएगा तो ये जो बच्चे होते हैं वही उसका मजा को डालेंगे तो ज्यादा इस्तानों पर यह नहीं गए अपने जो क्योंकि नगना वस्ता में थे जैंद्रम में भी दो समपरदाइं या दिगंबर और स्वेतांबर का मतलब स्वेत कपड़े पहनन होगा कि फिर वो सारी बहुत सार चीज़ हो जाती है तो बैत्तर वर्ष की आयू में मुख्षिक प्राप्ति हुई इनको पावा में यह कहां पढ़ता है पठना में इसका पुराना नाम क्या है पाटली पुत्र पाटली पुत्र ठीक है तो पाटली पुत्र में आखिरकार में पावा में इनका निदर हो गया बैत्तर वर्ष की आयू में ठीक है इसके बाद में जैन्दरम के सिद्धान्त अमने जीवनी है जो कवर कर ली जैन्दरम के जो सिद्धान्त है उसमें पहला सिद्धान्त आता है श्यादवाद का सिद्दान्त बिलकुल इजी है ज्यादा हाड नहीं है इसको द्यान से पढ़ो कहानी के आदारप्रमा आपको समझाओंगा कि किसी एक द्यान देना किसी एक व्यक्ति को पूर्ण सत्य की जानकारी नहीं हो सकती जैंदर हम यह कहता है बाइसाब जो एक व्यक्ति होता है उसको पूर्ण सत्य की जानकारी नहीं होती है वो दारण के तोर पर समझाओंगा आप मेरे से पढ़ रहे हो आप क्या मेरे बारे में पूर्ण सत्य जानते हो गया थोड़ा बहुत नोलेज होगा कि विनोस सर आपको देरे स्टेड़ी पॉइंट पर पढ़ाने इतना जानकारी होगी फिर जैंद्रम ये बोलता है कि जदी एक से अधिक यानि एक से अधिक लोग किसी चीज के बारे में किसी चीज के बारे में पूर्ण सत्य नहीं जानते उसके नजदीक पहुंच सकते हैं यानि काफी सारी जानकारी रख सकते हो लेकिन एक व्यक्ती पूर्ण सत्य की जानकारी नहीं लगा पाता एक से अधिक व्यक्ती एक से अधिक व्यक्ती सत्य के थोड़ा नजदीक पहुंच सकते हैं लेकिन वो भी पूर्ण सत्य की जानकारी नहीं लगा सकते, ठीक है, मा लीजे, आप मेरे पडोस में आओ, और लोगों से पूछो गयार उनोत कैसा है, तो दूसरे लोगों से पूछाना आपने, तो वो कुछ बताएंगे, कुछ फेस्बुक से आप मेरे बारे में जानूगे, मेरे चरितर के बारे में जानूगे, तो आप फिर भी मेरे बारे में पूर्ण सत्य की जानकारी नहीं निकाल पाओगे, क्योंकि मेरे अंदर क्या चल रहा है, वो आप नहीं बता पाओगे, उसी परकार एक वक्ती पूर्ण सत्य के बारे में जानकारी नहीं दे सकता, एक से अधिक लोग मिल जाएं तो सत्य के थोड़ा नजदीक पहुचा जा सकता है लेकिन पूर्ण सत्य की जानकरी फिर भी नहीं लगा सकते तो यहाँ पर देखो एक कहानी के माधिम सिनों ने समझाया है कि एक हाती और साथ अंदे साथ अंदे व्यक्ति थे और आती था किस परकार उदाने लिए कि एक अंदा जो व्यक्ति था उसको हाती का जो पैर होता है ना उसको इस पर स्करवाए गया अब आप देखते हो कि एक अंदा व्यक्ति है और हाती के जो जो ही वो पैर लगाता है, शाहत लगाता है, तो उसको पूछा गया कि यह क्या है, तो उसने जबाब दिया, कि यह कोई बड़ा सा खंबा है, ठीक है, दूसरे को उसका उसकी जो कान है, जो कान है न थीके, उसको इसपर også कराय गया, तो वो जो अन्दा व्यक्ति था, उसने बताए कि यह तो पंखा है, ठीक है, तीसरा अंदा व्यक्ति आया, उसको है ना, जो आती की पूँच होती है, पूँच होती है, उसको इसपर्स कराए गया, उसने बोला कि यह तो रसी है, ठीक है, एक और अंदे व्यक्ति को इसपर्स करवाए गया, हाती की जो पीट हो होती है उसको इस परस्करवाए गया तो उसने बोला कि यह तो कोई फत्तर है अब आप इस उदारण के माध्यम से क्या समझाना चाह रहे हैं कि कोई भी हर व्यक्ति है ना जो पूंड सकते नहीं जान पयात थी के बारे में गलत बता रहे हैं लेकिन इन सब सातों के साते व्यक पया कि यह कोई बड़ा सा जानबर है लेकिन क्या वो पूंड सत्य तक पहुँचे क्या नहीं पहुचे फ्रेंड्स वो यहीं बता पाए कि यह कोई बड़ा सा जीव है सत्य के नजदीक पहुँच गए नजदीक पहुच गए लेकिन पूंड सत्य की जानकारी नहीं लगा पाए उसी परकार यह शादवाद यह कहता है कि किसी को पूंड सत्य की जानकारी नहीं है और वो इसके मादिम से यह भी समझाने का प्रियास करता है कि लोगों के पास थोड़ा सा भी ज्यान आ जाता है तो वो अपने आपको महान विद्वान समझेने लगता है वो यह कहता है कि सारे दर्मों को एक मिल जाना चाहिए एक सारे एक मिल जाएंगे तो काफी सीजों के बारे में और भी जानकारी मिल सकती है तो फ्रेंडस आज की वीडियो में इतना ही जदी वीडियो थोड़ा सा अब यह आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारी यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले बैल आइकन को दबादो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए ठैंक्यू